हारत के हेल्थ केर सिस्टिम को ट्रांस्फॉर्म करना है, स्वस्त समाज का निर्मान करना है, तो हमें होलिस्टिक सोच के साथ काम करना होगा, पारंपारिक और आधुनिक इलाज की साजा ताकत को मजबूत करना होगा, आयूश और मोडर्न हेल्थ केर का एक साथ एक बराबर विकास होगा, तभी बहतर स्वास्त समाधान हम तयार कर पाएंगे। के लिए नई दिल्ली में अखिल भारतिय आयरुवेद संस्थान की स्थापना की, जिसे माननिय प्रधानमंत्री द्वारा 17 अक्टूबर 2017 को राश्ट्र को समर्पित किया गया। 50 से अधिक देश-विदेश की संस्थाओं के MOU के माध्यम से 1500 से जादा शोध प्रकाशित हुए। DGWHO ने संस्था को Tradition Supported with Technology का एक अच्छा मॉडल बताया। आयरुवेद के सम्रिध ज्यान का लाब अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचे। इसके लिए AIIA नई दिल्ली का Satellite Center अब गोवा में विकसित किया गया है, जिससे गोवा में जन मानस तक आयरुवेद चिकित सा पहुँचेगी। गोवा अंतर राष्ट्रिय परेटन का केंद्र है। यहां के शांत बातवरन और जैव विविधता को देखते हुए, ये अखिल भारतिय आयरुवेद संस्थान के लिए एक उचित स्थान है। माननिय प्रधान मंत्री का सपना है हेल इन इंडिया। इसी सपने को साकार करने के लिए और मेडिकल वैल्यू ट्रेवल को बढ़ावा देने में संस्था अपना योगदान देगी। अंतर्राष्ट्रिय मेडिकल सेवा के लिए आने वाले लोग अब आयूश के माध्यम से होलिस्टिक और इंटिग्रेटड चिकित्सा का लाभ उठा पाएंगे। साथ ही गोवा अंतर्राष्ट्रिय आयरुवेद शिक्षा का केंद्र बनेगा। गोवा सरकार ने अंतर्राष्ट्रिय स्तर का केंद्र विकिसित करने के लिए 50 एकड़ घूमी दी। AIIA के रूप में गोवा को एक ऐसा सेंटर मिला है जो सेकंडरी हेल्थ प्रिवेंशन में एक मानक स्थापित करेगा। उच माप दंडों पर स्थापित पंच कर्म कोटेज से साकार होगा मेडिकल वैल्यू ट्रैवल का सपना। साथ ही गोवा के निवासियों को मिलेगा आयरुवेद चिकित्सा का लाब। हम गौरबान वित हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने गोवास्थित अखिल भारतिय आयरुवेद संस्थान के सेटलाइट सेंटर का उद्घाटन किया।